Hello friends, Barnala food में आपका स्वागत है। आज हमने बिल्कुल instant snacks 5 मिनट में बनने वाले snacks बनाए हैं, जो कि बहुत ही कम चीज़ों से बने हैं, घर के ही सामान से ये बन जाते हैं। आलू बॉयल किए हमने, आलू बॉयल करके छील लिए, आलू हमने बॉयल कर लिए, बॉयल करके उसको छील लिया। 4-5 आलू के करीब हैं जे। इसको अच्छी तरह से मैश कर लेंगे, मैशर से कर लो, हाथ से कर लो, जहाँ फोक से भी ये हो जाता है। इसमें हम काफ़ी सारा धनिया डाल लेंगे और थोड़ा बेसन, मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, 2 चम्मच सूजी के और थोड़ा इसमें चावल का आटा, थोड़ा थोड़ा सिंपल चपाती वाला भी आटा हम डाल सकते हैं इसमें, हेल्दी हो जाता है। और इसको अच्छी तरह से डो की तरह बना लेंगे, गूंथ लेंगे। अगर ज़्यादा कम लगे तो और भी इसमें हम आटा या सब्जी वगैरह मिक्स कर सकते हैं। देखिए हमारा थोड़ा बाइंड कम हो रहा था, इसलिए हमने थोड़ा बेसन डाल लिया है इसमें, 2 चम्मच। कोई प्याज वगैरह लहसुन वगैरह कुछ नहीं डाला हमने। और इसको ऐसे डो की तरह बना लेंगे और इसको 4 भागों में कट कर लेंगे। जैसा आपने बनाना हो शेप, कोई भी शेप इसे दे सकते हैं। हाथ में घी लगाकर इसको थोड़ा रोल करेंगे। जितने आपने बड़े छोटे बनाने हैं उस हिसाब से हम इसे कट कर लेंगे। ऐसे हाथ से थोड़ी थोड़ी शेप और बना देंगे। देखिए सारे हम इसी तरह से सारे बैच तैयार कर लेंगे। इधर हमने तेल गरम कर लिया है, इसमें हम थोड़े डालते जाएंगे। 5-6 इकट्ठे डल जाते हैं। इसको धीमी आंच पर ही पकाएंगे। वैसे तो इसमें आलू ही ज़्यादा है, आटा वगैरह तो हमने कम ही डाला है। ऐसे कच्चे भी हम निकाल के रख सकते हैं, जब खाने हों तो दोबारा निकाल सकते हैं। थोड़े फ्राई करके अब हम इसमें देखिए बहुत ही सुंदर दिखने में भी और खाने में भी बहुत ही टेस्टी बने हैं। ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। starter snacks हैं जी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।